Hello guys, welcome back to my channel. So guys, today your topic is phrase. जैसे कि previous वीडियो में भी हमने discuss कर लिया है कि phrase क्या होता है, उसकी कौन-कौन सी types होती है, जैसे 4 main types की मैंने आपको phrase बताई थी और 2 जो that is noun phrase और adjective phrase जो हम previous वीडियो में discuss कर चुके हैं. तो आज हम discuss करेंगे what is adverb phrase and what is prepositional phrase, ठीक है, one by one हम इसको discuss करेंगे, I hope कि आपको phrase का meaning समझाया होगा, और क्या होती है noun phrase वो भी समझाया होगा, और क्या होती है adjective phrase वो भी समझाया होगा, तो today first of all we will discuss what is adverb phrase, ओके, तो आज हम third one discuss करेंगे, क्योंकि first two हमारी पहले से हो चुकी है adverb phrase, ठीक है, adverb phrase क्या होता है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए adverb क्या होता है, adverb होता है kriya vishishin, हिंदी में जिसको बोलते है kriya vishishin, the words, जो किसको, मतलब वो वाले words जो आपके किसके बारे में बताते हैं, आपके, आपके kriya की विशेषता बताते हैं, the word which tells us about the quality of a verb, ठीक है, कि उस verb का कैसी quality है, कैसे कोई action हो रहा है, किस तरह से कौन सी जगह पे कोई action perform हो रहा है, कौन से time पे हो रहा है, कितनी frequency से हो रहा है, कितनी degree से हो रहा है, all these things comes under the adverb, जैसे आपने पढ़ा होगा, adverb क्या होता है, जैसे आपने पढ़ा होगा, adverb क्या होता है, जै क्या आएगा वो वाले words एड़व फ्रेस्ट क्या होते हैं वो वाला group of verb that does the work of an adverb जो किसकी तरह work करें आपके adverb की तरह work करें एक sentence में ठीक है जैसे आप देखो adverb की बहुत सारी types parts of speech में मैंने आपको adverb पढ़ाया था उसके हमदर मैंने बहुत सारी types पढ़ाया थी adverb of place होता है adverb of manner होता है adverb of frequency होता है adverb of degree होता है और और भी बहुत सारे होता है जैसे interrogative adverb होता है relative adverb होता है ठीक है तो मैं आपको एक example देती हूं in a sentence वो sentence में एक होटी है और किसको modify करती है एक verb को adjective को और पहले भी पताया था कि another adverbs को भी आपके क्या कर सकती है मतलब वो एक्ट करती है another adverb की तरह ठीक है अब देखिए adverb are the word adverb phrase are the group of words यह words that do the work as an adverb in a sentence it modify a verb adjective or adverb ठीक है यह आपको पता चल गया verb को modify करते है आपके adjective को भी कर सकते है और किसी और adverb को भी कर सकते है वो मैंने आपको adverb में बताया था कि किस तरह से किसी और adverb वो पहले वाले adverbs जो और वो modify करते है ठीक है तो आप मैं इसकी example देती हूं then you can understand कि किस तरह से किसी sentence में adverb phrase आ सकता है जैसे first example the man talked in a rude manner man किस तरह से बात करता था वो वाला जो आदमी उसने किस तरह से बात की यह किस तरह से बात करता था in a rude manner ठीक है किस वे में in a rude manner मतलब अच्छे भी हेप से नहीं बात की अब देखिए action तो हो रहा है ठीक है अगर मैं लिखों the man talked rudely तो rudely is the adverb वो आपका adverb आ जाएगा लेकिन अगर हमें उसको adverb phrase में convert करना है तो हम लिखेंगे in a rude manner क्योंकि ad phrase जो होता है that is a group of words not a single word इसलिए हमें adverb phrase बनाने के लिए हमने यहां पर लिख दिया in a rude manner अब वो कह रहा है कि जो man उसने बात की किस भी मतलब तरीके से की in a rude manner मतलब रूट तरीके से बात की तो यह rude तरीके से बात करना that is the adverb of manner adverb of manner में मैंने बताया था ना कि इसका यह कुण से questions का अन्टा देता how कि किस तरह से उन्होंने यह काम को यह perform किया है ठीक है तो in a rude manner that is your adverb phrase in this sentence manner की भी साथ में है यह आपका रहेगा adverb phrase ठीक है अब next आपको आजाए अब मैं next और बताऊंगी next he visited me then and oh sorry एक मिनिट he visited me now and ठीक है वो कह रहा है he visited me उन्होंने मुझे विजट किया था अभी बतला अभी भी हो आए थे and then तब भी हो आए थे ठीक है तो he visited आप देखे now or then अब यह जो words है न यह आपके आते हैं adverb of time में कब-कब ठीक है adverb of time अगर एक now लिखा होता तो यह क्या होता आपका adverb indicate कर रहा होता है लेकिर हमने now and then लिखा that is that act as an adverb phrase in a now and then जो होगा यह आपका adverb phrase होगा इस में इस sentence में ठीक है I hope guys कि आप समझ रहे होंगे किस तरह से adverb phrase चूज कर किये जाता है now and then this tell us about the time of the action कि कौन से टाइम पर कौन से action हो रहा ठीक है अभी भी हुआ और पहले भी हुआ था जब वो आया था ठीक है यह क्या आपका adverb or adverb phrase तो guys आपको समझ आ गया होगा कि अब नेक्स्ट हम डिसकस करेंगे आप बहुत सारी एक्जेंपल से इसके गूगल पर देख सकते हैं किसी ग्रामर की बुक पर देख सकते हैं और मैं इसकी एक्सराइज भी सॉल्व कराऊंगी तब भी आप समझ पाएंगे कि किस तरीके से एड़ फ्रेस को हम चूज करते है ठीक है तो नेक्स्ट गाइस हम डिसकस करेंगे वाट इस प्रिपोजिशनल फ्रेस अब देखें प्रिपोजिशन क्या होती है प्रिपोजिशन क्या होती है जैसे आप वो वर्ड्स यूज करते है जो आपके प्रिपोजिशन प्लेस होती है बिफोरे नाउन आर प्रिण नाउन, आपके नाउन के पहले भी हो सकती है, प्रनाउन के पहले भी हो सकती है, यह सब क्या होता है, प्रिपोजिशन होती है, ठीक है, प्रिपोजिशन, प्रि होता है, पहले पोजिशन होता है, मतलब पोजिशन करना, उसको, मतलब अप्लाई करना, आप कहां पे उसको अप में preposition आता है objective preposition होता है that is the noun or pronoun होता है और उसके also उसके किसे बनती है वो उनके noun or pronoun के modifiers भी होते हैं ठीक है जैसे मैं लिकूं consists of preposition आपके noun and pronoun and other modifiers ठीक है और modifiers भी हो सकते हैं आपके ठीक है अब इसके अंदर जैसे आपके preposition basically होती क्या है जैसे हम लिखते है on the table on क्या है इसमें आपकी preposition in the garden in क्या है आपकी preposition अब in the garden यह सारी phrase होगी on the table is the phrase ठीक है अब यहीं हम discuss करेंगे अब देखिए आपकी preposition phrase जो है वो आपकी end किसके साथ होती है start होती है आपकी preposition के साथ ही और end होगी किसी noun pronounce के साथ और आपकी जाप अब्जेक्टा प्रिपोजिशन से भी हो सकती है यहीं नाउन और प्रनाउन के साथ ठीक है अब वो कह रहा है जैसे मैं आपको यहां पर अग्जेम्पल दूंगी preposition phrase की then you can understand अब preposition phrase में प्रिपोजिशन जो होती है phrase वो कभी-कभी आपका adjective की तरह भी behave कर सकती है कभी-कभी आपकी adverb की तरह भी behave हो सकती है ठीक है क्योंकि जब adverb लगेगा तो वो adverb की तरह behave करेगी लेकिन जब आपका adjective होगा तो वो आपका adjective की तरह behave करेगी जैसे मैं लिखूंगी example the gift inside the box is for my mother ठीक है अब वो कह रहा है gift जो कहां पे है आप देखिए सबसे पहले आपको preposition पता होना चाहिए इस sentence में हमारी preposition क्या है only preposition की बात कर रही हूं inside हमारा preposition है इस sentence में अब वो कह रहा है कि अगर preposition इस sentence में inside है तो मतलब preposition phrase भी इसी के आसपास की होगी the gift inside the box is for my mother वो कह रहा gift जो किसके अंदर है अब यहां पे आप इसको लगा लो मैंने यहां लिख दिया big box जो लिख दिया red box जो ब्लू box जो भी है ठीक है the gift inside the big box is for my brother वो किसके लिए है मेरे mother के लिए ठीक है अब वो कह रहा है कि जो gift किसके अंदर है inside the big box अब देखे यह big जो है that tells the quality of a box कि box कैसा है अब big क्या आपका adjective है तो इसका मतलब यहां पे जो inside the big box जो होगा that is your phrase prepositional phrase है लेकिन किस तरह से behave करी है as an adjective क्यों कि इसके अंदर आपका big जो है that is the adjective इसलिए यह आपकी adjective की तरह आक्ट कर रही है इस sentence में ठीक है लेकिन है यह आपकी prepositional phrase I hope guys कि आपको समझ आ रहा होगा क्योंकि big आपका adjective है box की quality बता रहा देखे आपकी prepositional phrase शुरू किस से हो रही है preposition से end किस से हो रही है नाउन से मैंने पहले ही बताया था preposition phrase जो होती है वो begin होती है आपकी preposition से और end होगी जहां तो आपकी नाउन से यह प्रेनाउन से ठीक है अब हम इसकी second definition पढ़ेंगे जो आपकी as a adverb act करेगी ठीक है क्या करेगी आपकी as a adverb जैसे मैं लिखूंँ दा लॉइन करेप्ट स्लोली ओवर दर ग्रास ठीक है लाइन जो है वो क्या कर रहे है क्रेप्ट करना होता है रियागना जैसे क्रॉल करते हैं बच्छे ठीक है वो कहता है लाइन जो है वो क्रेप्ट कर रहे हैं दीरे दीरे कहा ओवर द ग है यह क्या है आपको place बता रहे ना तो यह आपका एड़ रव हो रहा है यहाँ पर यह आपका एड़व है alan ति stretcher oh नहीं सोरी यह आपका प्रेम में बता और हमें place के बारे में बता रहे हैं अब Videoges अब आप याफ Preis लोली आप से है over the grass आप देखो grass fits in noun है तो मैंने बताया आपको कि जब भी कोई ऐसी चीज and किसे होगी grass मतब noun या pronounce से start किसे होगी preposition तो यह over जो है यह आपका preposition है grass जो आपका noun है इसलिए यह and किस के साथ हो गया आपका मतलब प्रिपोजिशनल फ्रेज वह नाउंस है नाउं या प्रनाउंस है यह क्या आपका प्रिपोजिशनल फ्रेज यह क्या है स्लोली क्या है एड़व है इसलिए यहां पर यह एक्ट किस तरीक से कर रही है एड़व फ्रेज एड़व ऐसे एड़व मतलब एक्ट कर है preposition phrase के अंदर तो गाइज यह जो आपकी है है यह preposition phrase लेकिन paper में ऐसा नहीं पूछ जाता कि वो किस तरह से act करी है paper में you have to choose only the what is the preposition phrase in this sentence ठीक है maximum में ऐसे ही पूछ जाता कि preposition phrase क्या है अब देखिए इसमें आपको पता चल के प्रिपोजिशनल फ्रेज ही है इसमें पता चल के कि इसमें बिग था तो objective की तरह बिहेव कर रहा था इसमें slowly है तो that behaves as an adverb slowly तो आपको पता ही है that is the adverb of manner तो यह इसलिए आपका किस manner से वो चल रहा है वो किस तरह से कर रहा है over the cross slowly लेकिन दीरे से तो गाइस यह आपकी प्रिपोजिशनल फ्रेज होगी I hope कि आपको समझ आया होगा प्रिपोजिशनल फ्रेज क्या होती है आपकी एडवर फ्रेज क्या होती है आपकी noun phrase और adjective phrase जो हमने previous वीडियो में discuss किय था वो क्या होती है तो गाइस अब हम इसकी वीडियो डिस्कस करेंगे noun phrase की adjective phrase की मतब इसकी exercise बनाएंगे उसके वीडियो बनाएंगे आपकी exercise की तरह से I hope guys ki you can understand everything thank you guys for watching my video okay friends thanks for watching my video if you like my video then please like share and subscribe my channel